नमस्कार आप लाइफ सिटीज देख रहे हैं अयोध्या में बन रहे भगवान श्री राम के मंदर निर्मान के लिए दान देने में उनके भक्त हनुमान जी सब से आगे हैं इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं राम जन्म भूमी मंदर निर्माण के लिए पटना के हनुमान मंदर से मिले पाँच कड़ों रुपयों की। के विभिन मंदर समीतियों के तरफ से राम मंदर निर्माण के लिए जोली खोल कर दान दिये गए हैं। लेकिन इस अभ्यान के तहट जमा संग्रहित राशी की गिनती और चेक का क्लियरंस अभी जारी है। राम मंदर को दान देने में सबसे आगे रहा पटना। राम जन्म मंदर निर्माण निधी संग्रह की तरफ से मिले आखने के मुताबिक बिहार में दान देने में सबसे आगे पटना रहा। जिसने 6 कडोड 25,15,369 रुपे दान दी वही दानापुर ने अलग से 1 कडोड 22,98,437 रुपे का दान किया। वही बिहार के अन्य जिलों की बात करें तो इसमें भागलपुर ने 1 कडोड 66,14,295 रुपे आरा की तरफ से 1 कडोड 11,52,056 रुपे दिये गए। औरंगाबाद ने 1 कडोड 27,94,835 रुपे गए ने 1 कडोड 30,89,909 रुपे बाका ने 61,88,262 रुपे जमुई ने 34,99,247 रुपे लखी सराई ने 21,89,794 रुपे शेकपुरा ने 23,15,444 रुपे नवादा ने 80,90,975 रुपे नालंदा ने 87,47,348 रुपे लखी सराई ने 23,37,696 रुपे बार ने 45,43,335 रुपे अर्वल की तरफ से 13,16,603 रुपे जहनाबाद से 58,00, रुपे शेर घाटी से 41,05,422 रुपे रुपे रुटास से 89,87,430 रुपे कैमूर से 82,00, रुपे और बकसर से 80,28,106 रुपे मंदर निर्मान के लिए दान किये गए हैं। इस तरह बिहार की तरफ से आयोध्या राम मंदर निर्मान के लिए कुल 22,80,052,629 रुपे जमा हुए हैं। लाइफ सिटीज के लिए पटना फेर जैभासकर के रिपोर्ट। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले। लेटिस्ट अबडेट्स के लिए फेस्बुक पेज को लाइक करें साथी साथ आप हमें ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।